विद्यार्थी मित्रों, आज हम बीए द्वितीय वर्ष ऐच्छिक हिंदी पेपर सात, आधुनिक हिंदी कविता के पाठ्यक्रम में से हमारे अभ्यास के लिए रखी हुई पाठ्यपुस्तक चुनी हुई लंबी कविताएँ, इस पुस्तक के अंतर्गत की दूसरे क्रम की लंबी कविता सरोज स्मृति, जिसके रचयिता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, के शेष भाग को देखने जा रहे हैं। इससे पूर्व हमने सरोज स्मृति सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की इस लंबी कविता का प्रारंभ किया अध्ययन के सुविधा के लिए। इसके हमने लगभग दो भाग देखे। पहले भाग के अंतर्गत सरोज स्मृति इस कविता के रचयिता निराला जी का स्थूल परिचय देखा और उसके पश्चात सरोज स्मृति कविता को प्रारंभ किया। सरोज स्मृति कविता को प्रारंभ करने के पूर्व परिचय में ही हमें दिखाई देता है कि लेखक के जीवन का पट और सरोज की, उनके पुत्री की स्मृति की बातों का क्या है, यहाँ पे बड़ा समन्वय दिखाई दिया। दोनों बातें एकमेक के अनुरूप होने के कारण कविता समझने में, समझाने में क्या है, सुविधा निर्माण हुई। तो मैंने आपको कहा कि सरोज स्मृति अध्ययन के सुविधा के लिए मैंने उसके जो है तो कुछ भाग निर्माण किए। पहला भाग हमने देखा जिसमें मैंने बताया परिचय लेखक कवि का और क्या है कविता का प्रारंभ। शेष भाग में हमने जो है तो कुछ उसका शेष हिस्सा देखा। अब तीसरे इस तासिका के भाग के अंतर्गत उसके पश्चात का शेष भाग क्या है हम देखने जा रहे हैं। देखिए, कविता दीर्घ होने के कारण इस तासिका के अंतर्गत मुझे लगता है कि उसका समापन होना मुश्किल है, है ना। फिर भी हम प्रयास कर रहे हैं, हुई तो ठीक है, नहीं तो फिर अन्य और एक भाग उनका क्या है हमें लेना पड़ेगा।
तो कविता के शेष भाग के अंतर्गत कवि ने सरोज के बाल्य अवस्था का जो है तो क्या है, चित्रण किया हुआ है। बाल्य अवस्था पर या बाल्य अवस्था से तारुण्य की ओर उसका जो पदार्पण है, उसका जो है तो क्या है यहाँ पर विवरण हमें देखने को मिलने वाला है। कविता के इस चरण के माध्यम से निराला जी तारुण्य कुंज में प्रवेश करने वाली लावण्यवती तरुणी सरोज का चित्रण करते हैं। बेटी के लावण्य की चर्चा करते हुए निराला उसके तारुण्य और सौंदर्य की ओर अद्भुत चित्रमयता प्रस्तुत करते हैं। लावण्य भार के यवनोचित चंचलता की उपमा वीणा पर संकृत मालकौश के स्वरों से देकर कवि ने अद्भुत कौशल्य और साहस का परिचय दिया है। देख लीजिए किस प्रकार का उन्होंने यहाँ पर विवरण किया है और वो पंक्तियाँ भी मैं आपको यहाँ पर क्या है बतला रहा हूँ। बाल्य की केलियों का प्रांगण, केली यानी क्रीड़ा, बाल्य की यानी बचपन की, कर पार कुंज तारुण्य सुधर, यानी कि बाल्यावस्था को पार कर कर तारुण्य में क्या है पदार्पण कर चुकी है। आई लावण्य भार थर थर, कापा कोमलता पर सस्वर, जो माल कौश नौ वीणा पर, नैश स्वप्न जो तू मंद मंद, फूटी उषा जागरण छंद, कापी भर निज आलोक भार, कापा वन कापा दिक प्रसार। देख लीजिए, बेटी की उज्जवल सुंदरता का स्पर्श पाकर दिशाओं को कापना जैसे वर्णन तरुणाई के प्रथम चरण की मोहक और मार्मिक स्थिति को यहाँ पर दर्शाती है। किंतु निराला का अस्खलित व्यक्तित्व संयम और संतुलन को हमेशा ध्यान में रखता है। पुत्री के यौवन की धारा शरीर के बाँध में मर्यादित थी। यहाँ कवि ने सरोज के भाव जगत में होने वाले परिवर्तन को भी क्या है, पकड़ा है। पिता के द्वारा पुत्री की युवावस्था युवावस्था के ऐसे चित्र हिंदी साहित्य में अन्यत्र दुर्लभ है। एक पिता द्वारा अपनी पुत्री के, वो भी युवावस्था के चित्रों को अंकित करना क्या है, बड़े दुर्लभ चित्र है, लेकिन निराला जी नाम ही निराला है। इसके लिए क्या है, अछूते नहीं है। उन्होंने जो है तो ये चित्र भी हमें जो है तो बतलाया है। पुत्री के सौंदर्य को यथावत चित्रित करने के लोभ और पितृत्व के बोध के बीच गजब का संतुलन देखने के लिए मिलता है। सरोज स्मृति के कवि कन्या के प्रति वात्सल्य भाव का निर्वाह करता हुआ उसमें श्रृंगार की सार्थकता भर देने का कौशल्य दिखाता है। परंतु वह दिव्य श्रृंगार है। वो स्वर्गीय प्रिया से उसे जोड़कर कवि प्रेम की दोहत्तर गरिमा अथवा अदेहता की ओर क्या है, इंगित करता है। क्योंकि हम देखते हैं सरोज है नहीं, वो जो है तो क्या है, इस लोक को छोड़कर चली गई है। देहोत्तर गरिमा का क्या है यहाँ पर उन्होंने अदेहता की ओर क्या इंगित करने का कार्य क्या हुआ है। निराला जिस विद्रोह को पल्लवित कर कन्या कुछ ब्राह्मणों के संस्कारों को ऊपर उठाते हैं, वह तो साहस की बात ही है, परंतु तारुण्य प्राप्ति के साथ पुत्री के भाव जगत के परिवर्तन को भी कवि जिस दिव्यता और दिवंगत पत्नी की स्मृति मधुरता में बाँध देता है, वो एकदम अप्रतिम वस्तु हमें जो है तो क्या है, पठन के लिए मिलती है। किसी सामान्य मुग्धा नायिका का सौंदर्य चित्रण आसान होता है, किंतु किसी भी कवि की सबसे बड़ी कसौटी है अपनी ही तरुण बेटी का सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक चित्रण करते हुए कविता की उदात्त भावधारा को आगे बढ़ाना। निराला का अस्खलित रागी विरागी व्यक्तित्व ही ऐसी कसौटी पर खरा उतर सका है। इस दृष्टि से वे अपने प्रतिमान स्वयं हैं। ऐसे स्थलों पर निराला का दिव्य भाव कहीं भी खंडित नहीं होता। माँ का माधुर्य और पिता का मानो क्या है, सरोज के शोर में सहज रागिनी बन गया है और उसे जन्म सिद्ध गायिका ही वो बना देते हैं। देख लीजिए, माँ जैसे बेटी, माँ का प्रतिरूप बेटी में होता है, है ना। ये हमारी जो बातें हैं, शायद माँ के सौंदर्य के साथ साथ पुत्री के सौंदर्य को उन्होंने जो है तो क्या है, उसके रागिनी को जो है तो अपनी कविता में सरस्वती में स्थान दिया हुआ हमें देखने के लिए मिलता है। देख लीजिए वो किस प्रकार का है। फूटा कैसा प्रिय कंठ शोर, माँ की मधुरिम व्यंजना भर, हर पीता कंठ की तृप्त धार, उत्कलित रागिनी की भार, बन जन्म सिद्धि गायिका तन्वी।
तनु ने सरोज के लिए संबोधन है। जब एक अज्ञात वायु जो है सरोज के मृदुल केशों को चूमते हुए बहने लगी और वो निष्पलक होकर कुंजों, कलियों, पत्तों आदि को आंदोलित होते हुए देखने लगी तो निराला ने समझा कि उसके जीवन का वास्तविक आवश्यकता क्या है। देख लीजिए किस प्रकार की यहाँ पर कल्पना उन्होंने की कि एक अज्ञात वायु सरोज के मृदुल केशों को चूमती हुई, है ना, वो किस तरह से कुंजों, कलियों, पत्तों आदि में आंदोलित होते हुए जो है तो जा रही है, है ना। तो इसका भी जो है तो इन्होंने क्या है यहाँ पर विवरण किया हुआ देखने के लिए मिलता है। इसके उपरांत कवि उस अवसर का श्रवण करता है जब एक दिन सास ने सरोज के विवाह का सुझाव देते हुए कहा था कि इसके पालन पोषण का जो हमारे योग्य काम था हमने कर दिया, अब तुम इसे क्या करो, अपने साथ ले जाओ, कोई कुलीन और योग्य वर ढूंढो और उसका ब्याह कर दो, दो हाथ के चार हाथ कर दो, हम भी उत्साहपूर्वक इस कार्य में तुम्हारी सहायता करेंगे। और निराला जी सरोज को लेकर अपने घर आते हैं। जैसे कोई भिक्षुक स्वर्ण राशि लेकर घर लौट रहा हो, स्वर्ण राशि की प्राप्त करने का आनंद तो उसके मन में है, किंतु उसे कैसे संजो पाएंगे इसकी चिंता भी निराला सरोज को निज गृह छाया तल ले आने के बाद क्या है करते हैं। यह उनकी विपन्नता की झलकती है और एक छत की छाया के अतिरिक्त उनके पास और था ही क्या अपनी पुत्री के लिए जिसे देकर वो उसे शीतलता प्रदान करते। क्योंकि हमने देखा कि ये बड़े घुमक्कड़ थे, मस्त मौला थे, फक्कड़ थे, इतना ही नहीं तो क्या है वो साहित्य के लिए अर्पित थे। ये तमाम बातें होने के कारण उनका कोई ठिकाना नहीं था। इसी कारण उन्होंने अपने सासू जी के पास पुत्री को रखा था और सासू जी ने भी अब वो विवाह लायक होने के कारण मेरा काम समाप्त हुआ बोलकर उनके हवाले कर दिया। अब उनको बेटी को घर लाने के सिवाय चारा भी नहीं था और लेकर आए तो उसका वर्णन भी उन्होंने किस प्रकार किया है, देखिए। स्वर्ण राशि स्वर्ण राशि लेकर घर घर लौट रहा है, जैसे कोई भिक्षुक स्वर्ण राशि लेकर घर लौट रहा है, लेकिन ये सोना तो है उनके पास, लेकिन उसे कैसे संजोए, ये भी एक उसका मसला है। और भिक्षुक के पास सोना आने के बाद देख लीजिए उसकी अवस्था क्या होने वाली, वही अवस्था यहाँ पर उनकी पुत्री को घर लेकर आने के बाद हुए, क्योंकि ये भी जो है तो क्या है, बड़े विपन्न अवस्था में थे, सिर्फ घर के अलावा उनके पास कुछ नहीं था। सरोज के विवाह की चिंता कन्याकुब्ज के ऊपर भीषण व्यंग्यात्मक प्रहार और सीधे सीधे ढंग से परंपरागत रूढ़ियों को तोड़ते हुए सरोज का विवाह कविता के छठवें चरण का कथ्य है। निराला अपने पूर्वजों की राह पर चलकर लोक रीति का निर्वाह करते हुए सरोज का विवाह करने की बात सोचते हैं तो उनके मन पर अंकित कन्याकुब्ज ब्राह्मणों की यह छवि सामने आ जाती है। देख लीजिए, इन्होंने शोकियों को भी, खुद के जाति को भी क्या है बख्शा हुआ नहीं है, समाज को भी बख्शा हुआ नहीं है, ये लोग किस प्रकार के है क्या है उसका उन्होंने यहाँ पर जो है तो क्या है चित्र प्रस्तुत किया और ऐसे कन्याकुब्ज ब्राह्मणों की ये छवि सामने क्या है प्रस्तुत की है और इनके हवाले में मेरे बेटी को करूं। देख लीजिए वो किस प्रकार की पंक्तियां। ये कन्याकुब्ज कुल कुलांगार खाकर पत्तल में करे छेद, इनके कर कन्या हार्त अर्थ खेद, इस विषय बेदी में विष की विषी फल, यह दग्ध मरुस्थल नहीं सूजल। कन्याकुब्ज ब्राह्मणों के चित्र को अंकित करते हुए अपनी बेटी उनके हवाले कैसा करे, इस संबंध में यहाँ पर उन्होंने जो है तो इस छंद को जो है तो व्यक्त किया हुआ देखने के लिए मिल रहा है। और वो कह रहे, फिर से एक बार देख लीजिए वो क्या कह रहे, यह कन, ये कन्याकुब्ज कुल कुलांगार, ये कन्याकुब्ज कुल कुलांगार खाकर पत्तल में करे छेद, इनके कर कन्या अर्थ खेद, इस विषय बेदी में विष ही फल, ये दग्ध मरुस्थल नहीं सूजल। ये जो है तो स्थान क्या है, बड़ा वीराना मरुस्थल, यानी कि हमें दिखाई देता है कि वो जो है तो रेतीला नजर आ रहा है।
ये कुछ क्या है, यहाँ क्या है, मामला उचित नहीं है और इसमें ये विषय वेदी में क्या है, विषय फल रहने वाला है। ये चित्र बड़ा ही तीखा एवं व्यंग्यात्मक है। जातिगत अहंकार के ही आधार पर अपने को श्रेष्ठ कहलाने वाले तथाकथित समाजपतियों के लिए निराला के मन में जरा भी आदर नहीं था। इनसे किसी भी सभ्य आचरण की आशा उन्हें नहीं थी। ये तो उस दग्ध मरुस्थल के समान है जिनसे शीतलता की आशा करना अपने को धोखा देने के समान है। इनके लिए कवि के मन में मानो घृणा का क्या था सागर हिलोरे मार मार कर रह रहा, रह गया हो। यह घृणा किसी स्वार्थ या ईर्ष्या का परिणाम नहीं, बल्कि तथाकथित अभिजात और खोखले गुरुडम को प्रतिक्रिया थी। पारिवारिक रूढ़ियों से अपने विचारों को वे जोड़ नहीं पाते और प्राचीन भार को ढोने में अपने को अक्षम पाते। कन्याकुब्ज समाज की संकीर्णता, अहंकार, अर्थलोभ, निम्न स्तरीय रहन सहन आदि पर निराला खुलकर क्या है, प्रहार करते हैं। देख लीजिए, आज भी कन्याकुब्ज ब्राह्मण समाज के अंतर्गत की जो संकीर्णता है, अहंकार है, अर्थ का लोभ है, है ना, इन सारी बातों का वो जो है तो क्या है, पहले ही जो है तो किस प्रकार से उसका उन्होंने यहाँ पर जो है तो पोल खोलने का कार्य अपने सरोज स्मृति के माध्यम से किया और उसका विरोध कर कर किस प्रकार से वो एक अनोखा विवाह अपनी पुत्री का करते हैं, वो चित्र यहाँ पर उन्होंने अंकित किया हुआ है। वे जो यमुना के से कछार पत फटे बिवाई के उधार, खाए के मुख जो पिए तेल, चामरोदे जूते से संकेल, निकले जी लेते पोरगन, उन चरणों को मैं यथा अंध कल प्राण प्राण से रहित व्यक्ति। देख लीजिए, फिर से एक बार उस छंद को मैं आप लोगों के सामने रखना चाह रहा हूं। वे जो यमुना के से कछार, पद फटे बिवाई के उधार, खाए के मुख जो पीसे तेल, खाए के मुख जो पिए तेल, चामरोदे जूते से सकेल, निकले जी लेते पोरगन, उन चरणों को मैं यथा कल प्राण प्राण से रहित व्यक्ति।
हो पूज्य ऐसी नहीं शक्ति, ऐसे शिव से गिरजा विवाह करने की मुझको नहीं चाहा। देख लीजिए, यमुना के कछार में पड़ी हुई दरार जैसी विवाही वाले बदबू मारते हुए पैरों और कांतिहीन मुख वाले कन्याकुब्ज ब्राह्मण समाज के प्रति कन्या के पिता के लिए धारण करने योग्य विनय और सौहार्द का भाव निराला के मन में कैसे आ सकता था? ये सब निराला के मन में प्राप्त गुना की घृणा की पराकाष्ठा ही है। उसी का ही यहाँ पर क्या है संकेत है। यहाँ पर शिव और गिरजा के प्रतीक में शिव का आराध्य रूप नहीं है, बल्कि भयंकर अशोभन रूप है। शिव का तांडव है, जिसका वर्णन शिव के विवाह प्रसंग वाले गीतों में किया जाता है। निराला को पहले कभी मिले एक विद्वान सत साहित्य, देखिए उनको जो पहले मिले वाले एक जो विद्वान है, सत साहित्यिक है, कन्या कुब्ज है, नव युवक है, और उनकी याद आती है कन्या कुब्ज के प्रति मन में घृणा के भाव के कारण इनके साथ बेटी का विवाह न करने का विद्रोह मन में बार बार उठता है। लेकिन क्या करते, परिस्थिति ऐसी नहीं थी कि मन चाह कर लेते। दूसरे वो नवयुवक उसके मनो मनोनुरूप वर की कल्पना के अनुरूप था। युवक को बुलाकर अपनी आर्थिक स्थिति, रिक्त हस्तता का वर्णन करते हुए निराला ने पुत्री के विवाह का प्रस्ताव रखा। दहेज, बारात आदि के बंधनों को तोड़कर स्वयं विवाह मंत्र पढ़ने की बात कही। साथ ही एक स्वतंत्र चेता विद्रोही कवि के रूप में सारे नियमों को तोड़कर विवाह की व्यवस्था उन्होंने की। देख लीजिए, यानी कि ब्राह्मणों को उन्होंने नहीं बुलाया। विवाह के जो हमें दिखाई देता है मंत्र है, स्वयं उन्होंने पढ़े हुए है। और सत साहित्यिक मन को लुभाने वाला समाज का एक नवयुवक जो था उसे करीब किया और उसे करीब कर कर उससे संबंधित जो है तो क्या है, बातें पुत्री से उसके सामने रखी। कहा कि मेरे पास दहेज के लिए देने के लिए फूटी कौड़ी भी नहीं है। इतना ही नहीं, मैं जो है तो क्या है, आपको विवाह के सारे बंधन जो है तो तोड़कर स्वयं उसके मंत्र वगैरह पढ़कर मेरी पुत्री की जो है तो पुत्री की विवाह की बात आपसे करते हुए आपके हाथ में हाथ उसका देना चाहता हूँ। मेरे पास ना कोई बारात वारात है, ना कोई जो है तो क्या है कार्य होने वाला है। तुम करो ब्याह, तोड़ता नियम मैं सामाजिक योग के प्रथम। क्या कहा उन्होंने? तुम करो ब्याह, तोड़ता नियम मैं सामाजिक योग के प्रथम। लग्न के पढ़ूँगा स्वयं मंत्र, यदि पंडित जी हो गए स्वतंत्र। देख विवाह अमूल नवल, तुझ पर शुभ पड़ा कलश का जल। और निराला जी ने हमें दिखाई देता है कि न बारात, न बाजा, न लगन, लगान, न मुहूर्त, न गीत, न संगीत, सबसे ऊपर उठकर पूरी दबंगाई के साथ विवाह ऐसा कार्य निराला जैसा स्वतंत्र चेतना व्यक्ति ही कर सकता है, वो क्या हुआ हमें देखने के लिए मिलता है। यहाँ पहुंचकर कवि के स्वर में फिर क्या है, बदलाव आया हुआ है और जिससे कविता का सातवां मंजर हम यहाँ क्या है कह सकते हैं। बेटी की यौन उचित चंचलता का वर्णन करने वाले निराला ने एक दुल्हन के रूप में सजी हुई बेटी के चेहरे पर दाम्पत्य भाव भी पड़े हैं। वे स्वतः परिणीता कन्या की श्रृंगार मुखर सुंदर छवि का वर्णन करते हैं। देख लीजिए, एक बालिका बालिका से जो है तो यौनिका और यौनिका से एक जो है दाम्पत्य भाव की और बढ़ती हुई अपेक्षा को परिणित करने का और उसके श्रृंगार मुखर सुंदर छवि का वर्णन करने का इस जो है तो क्या है, सातवें हमें दिखाई देता है कि जो है तो भाग के अंतर्गत या पड़ाव के अंतर्गत निराला जी ने क्या हुआ देखने के लिए मिलता है। उन्होंने कविता में रस की उमड़ती धार के रूप में निराकार श्रृंगार को बेटी में साकार होते देखा और उसे स्वर्गीय प्रिया संग जोड़कर अपनी पवित्रता से अद्वितीय बना दिया है। देख लीजिए किस प्रकार इस छंद के अंतर्गत उन्होंने स्वर्गीय प्रिया संग उसे जो है तो जोड़कर अपनी पवित्रता की अद्वितीयता का क्या है बखान किया हुआ देखने के लिए मिलता है। श्रृंगार रहो जो निराकार, रस कविता में उच्छ्वासित धार, गाया स्वर्गीय प्रिया संग भारत प्राणों में राग रंग रति रूप प्राप्त कर रहा वही आकाश बादल कर बना मही। देखिए, उच्छ्वास के साथ साथ सरोज का धीरे धीरे खुलना, नत नयनों से आलोक का थरथराते हुए अधरों पर उतरना आदि चित्र सौंदर्य का एक निर्झर सा आँखों के सामने उपस्थित करता है। आंतरिक उमंग में उद्वेलित एक गतिमान सौंदर्य की झलक यहाँ देखने को मिलती है। वे एक निर्लिप्त और तटस्थ योगी की भांति निसंग भाव से ये सब वर्णित कर सके है। इसे निराला की निर्वैयक्तिक कला का सबसे बड़ा उदाहरण कहा जा सकता है। देखिए, अपनी पुत्री का इस प्रकार का वर्णन करना एक व्यक्ति के लिए क्या है, बड़ा कठिन होता है। नत नयनों में आलोक का थरथराते हुए आधरों पर उतरना, देख लीजिए किस प्रकार का यहाँ पर ये जो है तो चित्र उन्होंने उपस्थित किया हुआ है और किस तरह से निर्लिप्त और तटस्थ योगी की भांति निसंग भाव से इसका निराला ने निर्वैयक्तिक कला का बड़ा उदाहरण क्या है, उपस्थित किया हुआ है। आगे देखे तो पता चलता है कि उनकी वृत्ति श्रृंगार की कीचड़ में या श्रृंगारिकता में बड़े पैमाने पर जो है तो क्या है, लिपटी हुए हमें नजर नहीं आती। उन्होंने बराबर भान रखते हुए, सम्मान रखते हुए और रिश्ते को निभाते हुए क्या है, श्रृंगारिकता का वर्णन किया हुआ है। सरोज के मातृत्व का भी निर्वाह निराला ने ही किया है। विवाह के प्रसंग में ही वे आगे चलकर कहते हैं, माँ की कुल शिक्षा मैंने दी, पुष्प सेज तेरी स्वयं रची, सोचा मन में वह शकुंतला पर पाठ अन्य यह अन्य कला। देख लीजिए, विषाद युक्त कंठ से निराला ने शकुंतला के प्रति ऋषि के द्वारा निर्वाह किए गए दायित्व का क्या है स्मरण दिलाते हुए परिस्थिति की भिन्नता का भी क्या है यहाँ पर संकेत देते हुए पुत्री की पुष्प सेज रचने वाले पिता के मन में छुपे हुए अभाव के दर्द और अपनी असहायता की बड़ी मार्मिक व्यंजना यहाँ पर क्या है की हुई है। ये वर्णन करुणा के हृदय को द्रवीभूत कर देता है। कविता के अंतिम चरण में मामा मामी के प्यार दुलार के बीच नानी के स्नेह गोद में सरोज के जीवन का करुण क्या है अंत बतलाया गया है। तो विद्यार्थी मित्रों, आज के इस तासिका के अंतर्गत मैंने सरोज स्मृति इस कविता को समापन करने के लिए क्या है प्रयत्न किया, समाप्त करने के लिए प्रयत्न किया, किंतु ये जो है तो क्या है, अभी शेष रही हुई है। तो इसके शेष भाग को मुझे लगता है कि आने वाले घंटे में हम जो है तो क्या है देखेंगे और सार रूप में या निष्कर्षतः उसका सारा मामला आपके सामने निचोड़ के रूप में रखने का क्या है प्रयास करेंगे। तो आज के लिए बीए द्वितीय वर्ष के अंतर्गत चतुर्थ सत्र में आधुनिक हिंदी कविता इस ऐच्छिक पेपर के अंतर्गत की चुनी हुई लंबी किताबें, चुनी हुई लंबी कविताएँ हमारी पाठ्य पुस्तक में की दूसरी जो कविता थी सरोज स्मृति, उसका जो है तो हमने यहाँ पर कुछ हिस्सा आप लोगों को समझाने का प्रयास किया। कुछ एक थोड़ा सा यानी लास्ट का मरहला या अंतिम पड़ाव जिसे कहेंगे हम, वो उसका शेष रह हुआ है, उसे जो है तो आपको अवगत कराना है। फिर सरोज स्मृति यह जो है तो कविता सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की क्या है समाप्त होगी। तो आज के लिए विद्यार्थी मित्रों इतना जो है तो क्या है काफी है। धन्यवाद।